हेलो, मैं हूं श्वेता अंकुर, आप देख रहे हैं दी Lallantop. Netflix की much awaited film the Gray Man release हो चुकी है। जैसा कि नाम से साफ हो रहा है कि ये फिल्म ब्लैक एंड व्हाइट में डील नहीं करने वाली। ये फिल्म अच्छे और बुरे के बीच बसने वाले ग्रे शेड वाले नायक की कहानी बताती है। इस नायक का नाम है कोर्ट जेंट्री। वो एक मर्डर केस में जेल जा रहा है। उसकी काबिलियत से प्रभावित होकर सीआईए उसे एक ऑफर देती है, हमारे लिए काम करोगे तो सजा माफ कर देंगे। जेंट्री मान जाता है। उसे कोड नेम दिया जाता है Sierra six. CIA chief Danny Carmichael six को एक ऑपरेशन के लिए चुनता है। सिक्स को एक बैड गाई को मारकर उसके पास रखी एक चिप हासिल करनी है। सिद्धांतों और नैतिकता में यकीन करने वाला सिक्स जब उस आदमी को मारता है तब उसे पता चलता है कि वो बुरा आदमी नहीं है, इसलिए वह चिप डेनी के हवाले करने की बजाय उसे छुपाकर खुद गायब हो जाता है। उस चिप में इतनी खतरनाक जानकारियां हैं जो डेनी की नौकरी और करियर दोनों खा सकती हैं, इसलिए वो सिक्स को खत्म करने के लिए हैंसन लॉयड को बुलाता है। हैंसन एक साइकोपैथिक प्राइवेट मर्सेनरी है जो इलीगल तरीके से ऑपरेट करता है। कहानी ये है कि हैंसन सिक्स को खत्म करके वो चिप ढूंढ पाता है या नहीं। The Gray Man बुनियादी तौर पर आइडियोलॉजी की बात करती है। वो एक अच्छा आदमी चुनती है जो क्रिमिनल है। अच्छा आदमी और क्रिमिनल होना थोड़ा वियर्ड कॉम्बिनेशन है। इस बारे में बेटर कॉल सॉल में बड़े थॉटफुल तरीके से बात होती है, जो बताती है कि जरूरी नहीं है कि हर क्रिमिनल एक बुरा आदमी ही हो। सीरीज में एक सीन है जहां एक नौसिखिया ड्रग डीलर और माइक अर्मनट्रॉट की बातचीत चल रही है। माइक कहता है, if you are gonna be a criminal do your homework. इसके जवाब में वो आदमी कहता है, wait, I am not a bad guy. इसके जवाब में माइक उससे जो कहता है वो इस सीरीज की सबसे मारक और यादगार बातों में से एक है। वो कहता है, I didn't say you are a bad guy, I said you are a criminal. I have known good criminals and bad cops, bad priests, honourable thieves. You can be on one side of the law और the other. तो अपना कोर्ट जेंट्री जो है उर्फ सिक्स सियरा, वो एक गुड क्रिमिनल है जिसका सामना हैंसन नाम के एक साइकोपैथिक विलन से हो जाता है। Hansen out and out negative character है, उसके लिए कोई ग्रे एरिया नहीं, वो ब्लैक में खेलता है और वो अपना मकसद पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। ये आपके दो मुख्य किरदार हो गए जो एक दूसरे के साथ चूहे बिल्ली का खेल खेल रहे हैं, मगर उनकी इस लड़ाई में कोई बात या विचार नहीं है, सिर्फ एक्शन है, बेमतलब का एक्शन, बढ़िया क्वालिटी का एक्शन, मगर सिर्फ एक्शन। ये फिल्म विचारधारा से अपनी बात शुरू करती है, मगर विचार कहीं पीछे छूट जाता है। दर्शकों के हिस्से सिर्फ धारा प्रवाह एक्शन बच जाता है, मगर वो बहुत ही वेल कोरियोग्राफ्ड और शानदार टाइप का एक्शन है। दुनिया भर के खूबसूरत लोकेशंस, फैंसी एक्शन ब्लॉक्स, दो काफी गुड लुकिंग लोगों की लड़ाई, कार से लेकर ट्रैम, बिल्डिंग, जहां देखो बमबारी गोलीबारी चल रही है। मगर ये एक्शन फिल्म को बेहतर बनाने में कोई मदद नहीं करता। मैं निजी तौर पर एक्शन फिल्मों को समझने के लिए एक तरीका इस्तेमाल करता हूं। मैं उस फिल्म से एक्शन निकाल देता हूं। अगर फिर भी वो देखने लायक कहानी बची रहती है तो उसे मैं एक अच्छी एक्शन फिल्म मान लेता हूं।
क्योंकि एक्शन सिर्फ फिलर हो सकता है, वो कहानी को रिप्लेस नहीं कर सकता। आप सवा दो घंटे तक लगातार सिर्फ एक्शन नहीं देख सकते, आपको कुछ सब्सटेंस चाहिए। अगर वो नहीं है तो फिल्म खोखली लगती है। The Gray Man वही खोखली फिल्म है। Ryan Gosling ने फिल्म में कोर्ट जेंट्री यानी सियरा सिक्स का रोल किया है। वो क्रिमिनल कैसे बना उसकी एक बैक स्टोरी है, जो चीज उसे क्रिमिनल होने के साथ अच्छा आदमी बनाती है। Ryan Gosling पूरी फिल्म में डेड पैन एक्सप्रेशन के साथ दिखाई देते हैं। ये चीज उस कैरेक्टर के साथ एक मिस्ट्री वाला एलिमेंट ऐड करती है। आपको लगता है कि यार ये आदमी वो कुछ चीज चौंका ही नहीं रही, वो किसी चीज से दुखी या निराश नहीं हो रहा। फिल्म में एक सीन है जहां मौत के मुंह से निकलने के बाद जेंट्री पांच सेकंड तक शून्य में ताकता रहता है, फिर चुपचाप आकर सीआईए एजेंट मिरांडा की कार में बैठ जाता है। मुझे नहीं लगता कि उस सीन में कोई भी डायलॉग उस चुप्पी से ज्यादा भारी हो सकता था। हैंसन लॉयड का रोल किया है क्रिस एवंस ने। क्रिस को मार्वल की फिल्मों में कैप्टन अमेरिका का रोल करने के लिए जाना जाता है। वो यहाँ एक नेगेटिव कैरेक्टर में देखने को मिलते हैं। उस कैरेक्टर के कॉमिक अंडरटोन है, मगर वो सनकी है। उसने साढ़े पांच साल तक सीआईए के लिए काम किया, फिर निकाल दिया गया क्योंकि वो अपने सब्जेक्ट के साथ बहुत क्रूर तरीके से पेश आता था। इसलिए अब वो फ्रीलांस मर्सनरी बन गया है। क्रिस एवंस की परफॉर्मेंस को आप एंजॉय करते हैं। अना दे आर्मस ने सीआईए एजेंट मिरांडा का रोल किया है, जो कि अधिकतर मौकों पर कोर्ट जेंट्री की मदद करती हुई नजर आती हैं। The Gray Man में अपन वेट कर रहे थे Dhanush का। Dhanush ने अविक नाम के कॉन्ट्रैक्ट किलर का रोल किया है। जब हैंसन की प्राइवेट आर्मी को जेंट्री तबाह कर देता है, तब अविक उर्फ लोन वुल्फ सीन में आता है। हैंसन उसे सियरा सिक्स से वो चिप वापस लाने के लिए भेजता है। Dhanush का रोल फिल्म में छोटा है, मगर वो सॉलिड कैमियो है, मगर वो भी सिर्फ दो तीन लाइन बोलते हुए सुनाई देते हैं। फिल्म की तरह Dhanush का कैरेक्टर भी बात विचार नहीं, सिर्फ एक्शन करता रह जाता है। The Gray Man महंगी दिखने वाली एक्शन फिल्म है, जिसके पास ना कहने को कुछ नया है ना दिखाने को कुछ नया। उसे लगता है कि उसके पास दो बड़े स्टार्स हैं जो आपस में भिड़ेंगे और पब्लिक को मजा आ जाएगा, मगर उनके लड़ने के लिए कोई वाजिब या ठोस वजह तो होनी चाहिए। हैंसन लॉयड और कोर्ट जेंट्री किसी तीसरे के कहने पर आपस में लड़ रहे हैं, उनके पास लड़ने की कोई पर्सनल वजह नहीं है। मैं ये नहीं कहूंगा कि ये बोरिंग फिल्म है, मैं सिर्फ आपको एक चीज याद दिलाना चाहूंगा कि दुनिया में फिल्में बहुत हैं और अपने पास है बहुत लिमिटेड टाइम, इसलिए आप क्या देखना चाहते हैं उसका चुनाव बारीकी से करना होगा। बाकी ये मेरा मानना था, आपको जो लगता है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। मैं था श्वेता अंकुर, आप देख रहे थे द Lallantop. शुक्रिया।